हेलो गाइज वेलकम बैक टो वाइटिल व्लॉग्स तो कैसे आप साजे मैं तो एकदम मस्तू फिलाल बना रही हूं मैं चपाती क्यूंकि पमा की थोड़ी तबियत खराब हो गई है पर फिर विनोंने सब जी सुबा की बना के रख दी है और मिर को नौ बजे उठाय बलते चपाती क्यूंकि दक्ष पूखाजान वराने वाला है आगे आएगा इस चपातियां बन रही है और दूद भी बॉइल कर दिया है इसमें है हरी सब्सक्राइब दूब्सक्राइब सबसे पहले ही बैठ गया है साथ में कर रहा है गी व्लॉग एडिट और विचारे ममा इदर थके हारे ममा मत कर मत कर परें दूज़ा क्या से कमाएगी यार इस्टेग्राम ग्लिफवनी दीजी है इंगर को पता क्या आइडिया आया इस्टा टेश्टी गाई सही सब्की पंजी सुना बूलका दोस्तो हमारे पहाडियों में बोलते है इसे बूलका जो की खेट में मिलता है तो कैसा लग रहा हूं मैं चश्मे पहन के तो दोस्तों आप इनकी चाय देख सकते हो कितने सारी के पूरे-पूरे का भरे रहे हैं काई आपको पता है मैं कितनी चाय पित्ती हूं और यहां बर ममी ममी तो चाय के वगया रही नहीं सकते जैसी सुबा उठते है वैसी सबसे पहले चाय है अपना तो खालिया और दूस्तों बिमार है बिमार में तो रूटी नहीं खाया जाए तो आप कैसे खा रहे हो यह हूं अलग अलग शरीर होता है लोगों का समझा ना कई ओको भूख नी लगती कई ओको भूख लगती जैसे कि मेरे जैसे प्राणी तेर को बलगती है अभूख अभी तो यतनी पतली कुपोशित चाली है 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 ना गाइस ममा ज़ाड़ू दे रहे है मैं उनको बोल रही हूँ कि मैं ज़ाड़ू देती हूं पर नाए कुद देना तो खुद देना है और अभी तो ठोड़ी ठंड है दूप नी लगी से ऊपर बस थोड़ी सी बालकनी में लग जाती है इसके बाद क्या है बस होई है रील सुनाएंगा दिन को बहुत ही फणी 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 तो गाइज काम सारा हो चुका है मैंने किचन में जाड़ू दिया क्योंकि बंबार बिद्कूर ऐसे हो गए थे और अभी तो मैंने नहीं होंगी अभी तो मैंने मरना नहीं है जब तक थोड़ी दूपनी लगती तब तक नहीं होंगी क्योंकि आज मैंने अपने बाल दोने और गाइज आज तो हो रहे हैं सारे लोग डाड़ी बिद्कूर तीन गाड़िया जो हquisा डैतो चार गाड़िया हुर्ट सबके साथ सबका धिकाश जाज वे है तो पिंकी पींकी मांकी पींकी आही तो गाइज अभी तो हम धूप सेखने लगया है आहा बहुत मजा हा रहा है अंदर तो ठंड है बहुत ममा कैसा लग रहा है अभी अच्छा लगाई तो गाइज अब हमको दादी ने जॉइन कर दिया धूप सेखने के लिए और हम सुन रहे हैं पाड़ी गानो इसमें हम थोड़ा नमक डालेंगे नमक डालेंगे ओकी यमी होता है ऐसे करके तो गाइज अब शार्यू मैंन हने टाइम हो गया एक बज रहे है अब तो बहुत दूप लग गई है और इसके बाद अनीश पी उपर आ रहा है फिर हम रील्स बनाएंगे चलो मिलता अबसा थोड़ी देर में ओके बाई ये गाइस आगे मैंन हाके एक्टम फ्रेश फील हो रहा है और ममा धोरे कपड़े मिरको मोरा था कि चावल देख लेना और ये शायद नीचे लगए अब जितने को ममा उपर आएंगे इसमेल कैसे करके भगाओं मेरे को पता नी लग रहा है लग तो रहा है कुछ की लग गया नीचे देखते हैं हाल तो काई सबसे बुरे हैं मेरे और पता नी कब तक रहें गैसे हालत इतनी बड़ी होगी और फिर भी कुछ फरक ही नी पड़ता और पता मेरे रवर्डे आ रहा है पर ऐसा होता है ना कि जैसे बड़े से दो तीन दिन पहले होती है तो बड़ी एक्साइटमेंट फिर उस देख रही हूं जो बोलते हैं कि एज बढ़ रही है पर दिमाग नहीं भढ़ रहा है वैसा मेरे साथ हो रहा है एज तो भाई पैसा लग रहा है कि फटा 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 बड़े हो रहे है पर दिमाग वैसा का वैसा ही है हरकते भी वैसी है गाइस सर्फ्राइस देखो मेरे को क्या क्या पहना दिया हनीश्विया के चक्कर में मैं लब रिल्स के चक्कर में ऐस तो मेरे चक्कर में भी हनीश्विया के चकर में दोनों के चकर में वाइठिल व्लॉक्स के चकर में तो गाइस ये तो मम्मा के है यह दादी की है, यह भी मम्मा की है, जूड की यह भी मम्मा की है सब कुछ ही मम्मा का है, सिर्फ मैं मेरी हूँ और बस इसके बाद हम फोटोज ब्यारा लेंगे, विदियो लेंगे वुहूlling पर अच्छा लग रहा है इसको भैन के मैं अब सब कुछ बेंग देखो गाईज है तो ये थोड़ी भारी थोड़ी नी बहुत भारी है पुरा ऐसा सिर ऐसा जा रहा भी देखो देखो है तो ठीक है जादा लंबी भी नहीं है ठीक है पर बाल इसमें फसरे है बहुत जादा अब ये व्लॉग करते हैं यहीं पेंड अब हम पीरेट चाहे और हनीश पर अभी चलेगा गाए लगाने और इसके बाद रिल्स एडिट करेगे फिर वो हम इंस्टा पे डालेगे बस यही कि आज की दिन तो अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कॉमेंट जरूर करना चैनल को सब्सक्राइब भी करना मिलते हैं आप से एक ऐसी नए व्लॉग के साथ अब तक लिए टेक यह टाटा बाई बाई